चलिए। सो सेंसस और Sampling दो मेथड्स पढ़े थे वेयर we said कि जब हम सारे डेटा को एनालाइज करेंगे या डेटा कलेक्ट करेंगे पूरी पॉपुलेशन का तो we call it as census. Analysis तो खैर बाद में होगा। और जब हम एक पार्ट को ले लेंगे, एक रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन को ले लेंगे, then it is called as what? Sampling. तो Sampling के मेरिट्स क्या होंगे, let's understand children. Everybody is supposed to put the heading in their class book copies titled as merits of sampling method. तो मान लीजिए कि भाई 2000 लोग टोटल किसी कॉलोनी में रिसाइड करते हैं और आपको इनके इनकम एंड एक्सपेंडिचर पैटर्न का डेटा कलेक्ट करना है। तो ऑल 2000 के ऊपर जब हम सर्वे करेंगे तो that is known as census. But 2000 में मैक्सिमम लोग, majority population bears same characteristics. तो आप पूरे 2000 का सर्वे करके क्या करेंगे? आपने सोचा कि 200 लोगों का सर्वे कर देते हैं, जो 200 लोग का जवाब होगा वही 2000 का भी माना जाएगा, क्योंकि जो हमारा पूरा यूनिवर्स है, पॉपुलेशन है, जो लोग हैं 2000, इन सब की कैरेक्टरिस्टिक्स काफी मिलती जुलती है। तो Sampling यहाँ पे काम कर जाएगा। तो सबसे पहला मेरिट क्या होगा? The cost would be very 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 low as such. समझ में आ गया? 2000 लोगों का डेटा कलेक्ट करने में टाइम ज्यादा लगेगा, बट 200 लोग का डेटा कलेक्ट करने में टाइम कम लगेगा। तो स्पीड कहाँ पे मेंटेन होगी चिल्ड्रन? 200 लोगों में। समझ में आ गया? एक्यूरेसी लेवल ग्रेटर तब होगा व्हेन ऑल दीज पीपल, ये जो 200 लोग हैं, ये पूरे 2000 को रिप्रेजेंट करते हो और कैरेक्टरिस्टिक्स इनकी होमोजीनियस हो। अगर होमोजीनियस नहीं होगा बच्चों तो एक्यूरेसी नहीं आएगी। Got it clear? And greater scope का मतलब क्या है? ज्यादा ट्रेंड इन्वेस्टिगेटर्स की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि सिर्फ 200 लोग का ही डेटा आपको कलेक्ट करना है, कंप्लीट 2000 लोगों का डेटा कलेक्ट नहीं करना।
नहीं
तो you do not require more trained people. तो लिमिटेड अवेलेबिलिटी अगर आपके पास लोगों की या मशीन्स की है तो आप Sampling मेथड से कॉस्ट बचा के अपना डेटा कलेक्ट कर सकते हैं। Okay, update all the points. The next merit children, इसको प्लान करना और ऑर्गेनाइज करना is very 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 easy. How it is very easy children? Reason being कि भाई आपने सारे लोगों का तो सैंपल कलेक्ट करना ही नहीं है, आपने कुछ लोगों का सैंपल कलेक्ट करना है। तो पूरा जो आपका प्रोसेस होगा, जो आपका planning, organisation as well as supervision होगा, that will be restricted to less number of people और it has to cover huge area, less number of people. The approach can be scientific. हो सकता है 2000 लोगों का डेटा कलेक्ट करना हो आपको, और अगर आपको पता है कि ये लोग बहुत ज्यादा होमोजीनियस कैरेक्टरिस्टिक्स बेयर करते हैं, बहुत ज्यादा सिमिलरिटी है, तो हो सकता है 50 लोगों का ही बस आप सर्वे कर लीजिए, तो आपको पूरे 2000 के बारे में जवाब मिल जाएगा।
Then detailed inquiry. अब क्वेश्चन उठता है कि सर Sampling में डिटेल्ड इंक्वायरी कैसे पॉसिबल है? अगेन बातें वही हैं चिल्ड्रन, इन सब लोगों की जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, जो डेटा है, that should be Homogeneous.
Homogeneous.
अगर होमोजीनियस है तब तो सो कॉल्ड आप कम लोगों का सर्वे करके ज्यादा जवाब जुटा पाएँगे। बट अगर कैरेक्टरिस्टिक्स हेट्रोजीनियस है, डेटा सेम नहीं है, तो क्या डिटेल्ड इंक्वायरी मिल पाएगी? बिल्कुल भी नहीं मिल पाएगी। तो जब भी आप पॉइंट लिखें, इस बात को आपको बार-बार जरूर मेंशन करना है। Exceptional applicability, what does this mean? If the size of population is large or it is spread over a large area, it will be difficult to use census method. क्यों? क्योंकि बहुत दूर तक, बहुत फार ऑफ एरिया तक आपको ट्रैवल करना पड़ेगा। तो यहाँ पे क्या काम करेगा? सेंसस या Sampling? Sampling. But again लोग ढेर सारे हों, ठीक है, एरिया बहुत बड़ा हो, ठीक है, बट कैरेक्टरिस्टिक्स का होमोजीनियस होना बहुत जरूरी है। कितना भी बड़ा एरिया हो, अगर कैरेक्टरिस्टिक्स ही कॉमन नहीं है तो क्या ऐसी रिसर्च का कोई फायदा होगा? नहीं होगा। तो most important thing in Sampling is this, जो भी आपका पॉपुलेशन है, it should be what? Homogeneous. It should be homogeneous. Logic समझ में आ गया? Copy all the heading children. चलिए बच्चों, तो अगला पॉइंट हम समझेंगे एक्सेप्शनल एप्लीकेबिलिटी का, जिसके बाद हमारे मेरिट्स हो जाएँगे पूरे के पूरे finish. When destruction is involved in conducting the inquiry, such as testing explosives, sampling method is the only result in conducting inquiry. मतलब मान लीजिए 4000 हैंड हेल्ड ग्रेनेड्स, ग्रेनेड्स की पूरी स्पेलिंग मेरे को ठीक से नहीं आती क्योंकि मैंने कभी ग्रेनेड इस्तेमाल नहीं किया। अच्छा अच्छा, वो आतंकवादी भी हमारे बीच में है। चलिए, नहीं जी ई होता है एक्चुअली में, रशियन वर्ड है। तो आपके पास 4000 ग्रेनेड्स आए रशिया से या चाइना से या यूएस से। अब आपको टेस्टिंग करनी है, कहीं सो कॉल्ड दिवाली का पटाखा पकड़ा के तो नहीं चले गए वो लोग। तो इन that case क्या आप पूरे 4000 टेस्ट करेंगे? नो, आप 4000 में से कुछ 2-4 पीस टेस्ट कर लेंगे। यस और नो? पूरा वॉरफेयर थोड़ा टेस्ट कर डालेंगे। तो it's just like that कि मम्मी ने घर में दाल बनाई and she has to check कि दाल का टेस्ट कैसा है, गेस्ट आने वाले हैं, भाई नमक कहीं कम तो नहीं, मिर्च कहीं ज्यादा तो नहीं, डाइल्यूशन ठीक होना चाहिए, पता लगा स्ट्रॉ लगा के सब खींचे पड़े उसको। समझ में आ गया? तो क्या मम्मी पूरी दाल खा जाएँगी? क्या मम्मी पूरी दाल खा जाएँगी? एक कटोरी में थोड़ी सी दाल लेंगे और स्पून से टेस्ट करेंगी और आपको टेस्ट करा देंगी, भाई चेक कर लो एक बार। समझ में आ गया? और आप तो हर खाने को बेकार ही कहते हैं, तो इसका मतलब खाना बेकार नहीं है, आपका मुँह बेकार है। और इलाज कराना पड़ेगा जाके, सर्जरी करानी पड़ेगी मुँह की, टेस्ट बड हो सकता है गड़बड़ हो, कभी करोसिन वगैरह पी गए हो। तो मम्मी ने दादाजी को टेस्ट कराया, दादाजी कह रहे हैं हाँ बहुत बढ़िया है, थोड़ा सा गरम मसाला ऐड कर दो इसके अंदर। तो क्या दादाजी पूरी कढ़ाई दाल खा जाएँगे? बिल्कुल भी नहीं। तो यहाँ पे क्या यूज होगा?
Sampling. तो कुछ जगहों पे तो सेंसस Sampling दोनों चल सकता है, but some places you can only resort to what children? Sampling. Food Corporation of India को किसी किसान के पूरे खेत की 500 कुंटल गेहूँ खरीदनी है, एक एक दाना चेक करेंगे क्या? बिल्कुल भी नहीं। तो चार किलो चेक कर लेंगे और पता लग जाएगा क्या क्वालिटी है, अकॉर्डिंगली स्टैंडर्डाइजेशन कर देंगे उसका। आप मान लीजिए होलसेलर है, राइस मिल है आपकी, और आप किसानों से चावल खरीदते हैं, भाई मल्टीपल ग्रेड्स का चावल होता है, कोई बासमती होता है, किसी को गोल्डन सेला टाइप बोलते हैं, सब अलग अलग क्वालिटी है। और मैंगो में और राइस में तो बहुत क्वालिटी आती है। क्या आप एक एक दाना चावल का चेक करेंगे? नो। अगर मान लीजिए बेस्ट क्वालिटी बासमती राइस है जो आपने सेवेंटी रुपी केजी पे डील फाइनल की और आप बाजार में ढाई सौ रुपए किलो उसको बेचेंगे, प्रोसेसिंग पैकिंग का खर्चा आएगा, तो हो सकता है कि ये सबसे अच्छे वाले बासमती में भी कुछ दाने थोड़े छोटे हों और कुछ ग्रेन्स थोड़े बड़े हों। तो क्या एक एक दाना चेक करना पॉसिबल है? बिल्कुल भी नहीं। तो इन that case आप क्या करेंगे, आप सेंसस यूज करेंगे कि Sampling यूज करेंगे?
Sampling.
Sampling ही यूज करेंगे। तो in some places you can not use census, वो यूज करना बहुत ही खतरनाक घातक हो सकता है। तो क्या करना पड़ेगा? Sampling. कुछ बच्चे होते हैं सबसे दोस्ती बनाते हैं और कुछ बच्चे होते हैं चुने गिने चुने दो चार दोस्त रख लेते हैं। तो ये गिने चुने दो चार दोस्त अगर रखे तो क्या हो गया? Sampling. बट अगर सबसे आपको दोस्ती बनानी, देख के दोस्ती बनाइए, कौन जानवर है कौन इंसान है, समझ में आ गया? तो दोस्ती बनाने में सेंसस होना चाहिए, Sampling नहीं होनी चाहिए।
नहीं।
लॉजिक समझ में आया कि नहीं आया? पक्का? चलिए, सो समझ में आ गया सेकंड पॉइंट, कंफर्म? इसीलिए नहीं समझाया था because वो एकदम डिफरेंट था। चलिए बच्चों, अगली heading, demerits of Sampling method. सबसे इंपॉर्टेंट डीमेरिट तो यही है कि अगर आपका पॉपुलेशन हेट्रोजीनियस है चिल्ड्रन, तो Sampling मेथड इस्तेमाल हो ही नहीं सकता। तो Sampling कहां पे इस्तेमाल हो सकता है? जहां पे पॉपुलेशन होमोजीनियस हो। गॉट it clear? तो सो कॉल्ड सबसे पहला पॉइंट लिखिए, डिफिकल्टी ऑफ अचीवमेंट लिखा है, इन अचीवमेंट लिखा है। हाँ, difficult to achieve percent accuracy, got it. Difficulty to achieve cent percent accuracy. ये सेंट परसेंट क्या होता है sir? Simple as that. Cent percent का मतलब हंड्रेड परसेंट। तो सेंसस में तो आपने एक एक डेटा बारीकी से चिल्ड्रन वेरीफाई किया है, तो ऑब्वियस सी बात है आप एक्यूरेसी लेवल जान सकते हैं। बट क्या आप एक्यूरेसी लेवल Sampling में जान पाएंगे जहां पे सारा डेटा ही नहीं है? नो। तो Sampling मैं बोल सकता हूं कि 95%, 96%, 98% तक भी मैं यस बोल सकता हूं कि एक्यूरेट होगा, बट 100% एक्यूरेसी Sampling में हो ये मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। तो 100 परसेंट एक्यूरेसी चाहिए तो कौन सा मेथड यूज़ करना पड़ेगा? Census. Got it clear? Second point, lack of representativeness of sample. ये सर क्या होता है रिप्रेजेंटेटिवनेस? अगर आपने चावल खरीदने का डिसीज़न लिया, आप फ़ूड कॉर्पोरेशन ऑफ़ इंडिया के सीनियर एग्रीकल्चरिस्ट हैं और आपने ढेर सारे किसानों से चावल खरीदने का फैसला किया, क्या ज़रूरी है एक गाँव में खेती एक ही तरह की हो रही हो बच्चों? Not at all. हो सकता है आपने सैंपल ले लिया बासमती राइस का और उसी के बेसिस पे सबको जज करके पेमेंट कर दिया, तो कुछ क्वालिटी तो थोड़ी इंफीरियर भी हो सकती है और कुछ थोड़ी सी सुपीरियर हो सकती है। तो can you use that? बिल्कुल भी नहीं। Logic understood well. So sample अगर आपका सही रिप्रेजेंटेटिव नहीं है बच्चों, अगर आपको सही सैंपल नहीं मिला तो आपकी एक्यूरेसी के जो लेवल्स होंगे वो बहुत ही ज़्यादा पुअर होंगे, बेटर होंगे, पुअर होंगे। तो जो सैंपल आप लें वो सैंपल बहुत अच्छा होना चाहिए। कुछ वैसा ही कि मान लीजिए जब कोविड का सर्वे चल रहा था तो बच्चों के सैंपल ज़्यादा कलेक्ट कर लिए गए और ऐसे बच्चों की जिनकी उम्र चार पाँच साल से कम थी, they are less prone to risk, क्योंकि उनकी इम्यूनिटी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होती है। जैसे जैसे एज बढ़ती जाती है और खाना पीना बर्बाद हो जाता है, हमारी इम्यूनिटी कमज़ोर होती है। बच्चों की इम्यूनिटी जनरली स्ट्रांग होती है जो छोटे होते हैं, बट छह साल से सत्रह साल तक, सोलह साल तक फिर इम्यूनिटी गड़बड़ होने लग जाती है, वो बिल्डअप हो रही होती है actually. It's just like that कि वो दीवार है जहाँ प्लास्टर हो रहा है पानी बरस रहा है, प्लास्टर हो रहा है पानी बरस रहा है, तो थोड़ी देर अगर रुक गया तो प्लास्टर मज़बूत हो जाएगा। तो उनको बुखार भी होता है, खांसी जुकाम भी आए दिन लगा रहता है। बट जहाँ आप बीस चौबीस साल के हो गए तो जनरली ये बुखार जुकाम जो आए दिन लग रहा था ये आए दिन नहीं होता, ये कभी कभी होता है। गॉट it? तो अब अगर मैक्सिमम सैंपल तीन साल, ढाई साल, दो साल के बच्चों का कलेक्ट हुआ तो ये पता लगेगा कि हमारे यहाँ कोविड सिर्फ़ एक परसेंट लोगों को है। वेर अगर आपने बड़े बूढ़े सबका सैंपल लिया होता तो पता लगता twenty two percent people are suffering from COVID. तो अगर आपने सिर्फ़ बच्चों का ही डेटा लेके रिपोर्ट जारी कर दी, क्या सैंपल सही था आपका? आपका सैंपल पूरी पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट कर ही नहीं रहा था, आपने सिर्फ़ एक पर्टिकुलर एज ग्रुप को ही उसमें लिया था। तो this is the demerit. तो सैंपल आपको यूनिवर्स का डेटा तब सही देगा जब आपके सैंपल का रिप्रेजेंटेशन सही होगा। Logic understood? Logic understood? Next, bias in the selection of sample. Take an example कि आप एक इन्वेस्टिगेटर हैं और आपको आईक्यू टेस्ट करना है। आपने आईक्यू टेस्ट करने के लिए ज़्यादातर 12 से 14 साल के लोगों को सेलेक्ट किया और पता लगा आईक्यू लेवल is 98 percent तो क्या इंडिया में हर बच्चे का आईक्यू लेवल 98 परसेंट है? नो no. आपने जो पॉपुलेशन में बच्चों का एज ग्रुप लिया था उनके ऊपर आपने टेस्ट किया है तो उनका 98 परसेंट आ रहा है। ये ज़रूरी नहीं कि पूरे कंट्री में सबका 98 परसेंट हो।
सबका
समझ में आ गया? तो अगर आपका सैंपल ट्रू रिप्रेजेंटेटिव है चिल्ड्रन तो तो ये सही होगा। बट अगर आपने सैंपल सेलेक्ट करने में कोई बायस एटीट्यूड अप्लाई किया तो वो आपको वही रिज़ल्ट देगा जो आपका एटीट्यूड था। The next is lack of special और स्पेशलाइज्ड नॉलेज अब इफ़ेक्टिव Sampling टेक्निक आप तभी यूज़ कर पाएँगे जब आपके पास स्पेशलाइज्ड नॉलेज हो। लाइक like, अगर आप एक इन्वेस्टिगेटर और आपको पॉपुलेशन का डेटा कलेक्ट करना है तो सेंसस ही चलेगा Sampling नहीं चलेगा।
नहीं
एक्सप्लोजिव्स की टेस्टिंग करनी है तो Sampling ही चलेगा सेंसस नहीं चलेगा।
नहीं
तो ऐसे ही कुछ चीज़ों पे Sampling के भी कुछ स्पेशल मेथड्स होते हैं। सिर्फ़ वो मेथड्स बच्चों अप्लाई होंगे दूसरे मेथड्स अप्लाई भी नहीं होंगे। I repeat दूसरे मेथड्स अप्लाई भी नहीं होंगे। समझ गए बात को? कॉपी कर लीजिए point fifth is not possible पहले ही मैंने आपको ये बात बता दी थी। In case of heterogeneous population तो अगर पॉपुलेशन की कैरेक्टरिस्टिक्स अनकॉमन है बच्चों, क्या Sampling मेथड चलेगा? नो no, तो आपको कौन सा मेथड लेना चाहिए? कौन सा मेथड लेना चाहिए? सेंसस लेना चाहिए। होमोजीनियस में Sampling काम कर जाता है। Copy fast.
Done? Be quick, be quick. चलिए, आई होप सो सेंसस और Sampling सबको समझ में आ गया? समझ में आ गया?
Yes.
घर में पाँच बच्चे बदमाशी किए, दादी माँ ने दो की कुटैया कर दी, तीन अपने आप सीधे हो गए।
Sampling.
Sample homogeneous of the census, sorry universe था, तो दादी माँ ने Sampling किया, सेंसस किया?
Sampling.
Sampling. और मम्मी ने पाँचों को कायदे सूद दिया।
Census.
सिंपल एज दैट. समझ गए? चलिए सो नेक्स्ट चलते हैं बच्चों। There are various types of और मेथड्स ऑफ Sampling. तो ब्रॉडली दो कैटेगरीज में इनको डिवाइड किया गया है। The first category is random sampling and second category is non random.
Non.
Random में दो कैटेगरीज हैं, simple and restricted. I repeat, simple and restricted. कोई भी इंसान कौन बनेगा करोड़पति में जाने के लिए, पार्टिसिपेशन के लिए अप्लाई कर सकता है, कोई भी, और उनका डेटाबेस सौ में से किसी पाँच को चुन लेता है, फिर अगले सौ में से किसी पाँच को, फिर अगले सौ में से किसी पाँच को। तो कहने का मतलब अगर एक दिन में पाँच हजार लोगों ने अप्लाई किया तो वो सौ सौ के पचास ग्रुप बना देंगे और हर सौ के ग्रुप में पाँच को निकाल लेंगे, तो ढाई सौ लोग उनको मिल गए, ढाई सौ लोग उनको मिल गए। फिर ढाई सौ लोगों का वो एक टेस्ट कंडक्ट कराएँगे, उसमें से पचास पकड़ेंगे, फिर पचास को सो कॉल्ड सॉर्ट आउट करने के लिए मुंबई बुला लेंगे और वहाँ फिर से एक टेस्ट कंडक्ट कराएँगे और उसमें से दस को पकड़ लेंगे और वही दस फास्टेस्ट फिंगर में आ जाएँगे। Fundamental logic is clear. But उन्होंने साफ साफ बोला हुआ है कि जिस टीवी चैनल पे हमारा शो टेलीकास्ट होगा, लाइक आजकल वो सोनी पे आता है ना शायद, पहले ये स्टार टीवी पे आता था, फिर जी पे भी शायद एक दो बार, I am not sure, basically Star पे तो आता था। तो जैसे सोनी चैनल पे दिखाया जा रहा है तो सोनी चैनल के जो एम्प्लॉइज होंगे वो इसमें पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। उनके जो रिश्तेदार डायरेक्ट होंगे, हस्बैंड का वाइफ, वाइफ का हस्बैंड या बच्चे, वो सब भी पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। This is known as what? Restricted random sampling. What? Restricted. इन लोगों को रेस्ट्रिक्ट किया गया पार्टिसिपेट करने से। देन नॉन रैंडम में children we have three categories, judgment sampling, quota sampling and convenience sampling. I repeat, judgment, quota and convenience. तो थोड़ा सा ये पीडीएफ बनाते टाइम ठीक से आ नहीं पाई फोटो, आप इसको लिख लीजिए, I am putting it.
Judgment, then we have quota, वो वाला कोटा ना समझ लेना राजस्थान वाला, एंड कन्वीनियंस Sampling. समझ में आ गई बात? चिल्ड्रन अंडरस्टूड? पक्का लिख दीजिए झटपट, वेरी क्विकली। और उसके बाद इन सब की कैटेगरीज तो बहुत ज्यादा ब्रॉडेंड है नहीं। रेस्ट्रिक्टेड Random में we have stratified, systematic, cluster and multi stage. Stratified, systematic, cluster and multi stage. What it? Stratified, systematic, cluster and multi stage. Chart बना लीजिए पूरा। चलिए, तो सबसे पहले आते हैं बच्चों हम लोग Random Sampling की तरफ। तो Random Sampling का मतलब तो मैंने आपको बता दिया क्या होता है। नॉर्मल Sampling जो होती है children, that is known as Random Sampling. तो आपके सामने 50 लोग खड़े हुए हैं और आपको 10 वर्कर्स चाहिए अपने घर में एज मेसन वर्कर काम करवाने के लिए, कंस्ट्रक्शन चल रहा था, तो आप लेबर चौराहे पे गए, किसी 10 को पकड़ के ले आए। That is known as what? Random Sampling. तो आज तक जो हम Sampling की बातें कर रहे थे in normal sense, that was called as what? Random. But आपको क्या लग रहा है, ये 50 में से जो 10 लोग हैं ना, ये बड़े पतले सीखड़े से हैं, पता नहीं ईटा उठा पाएँगे कि नहीं उठा पाएँगे। तो आपने उन 10 को तो पहले ही आउट कर दिया कि इनमें से तो मैं एक भी नहीं सेलेक्ट करने वाला। कितने बचे आउट ऑफ 50? 40 है। 40 में से आपने सोचा 10 ले चलते हैं, तो आपने कुछ लोगों को पार्टिसिपेट करने का मौका ही नहीं दिया। तो ये सिंपल Random नहीं होती है। समझ में आती है बात? पक्का? चलिए, तो Random Sampling में आपको दो बातें मिलेंगी, एक सिंपल Random मिलेगा और एक रेस्ट्रिक्टेड। तो ये जो मैंने एग्जांपल दिया कि 10 आपको एकदम पतले सिगड़े से, वो टेढ़ा नहीं होता, हाँ मरियल सा, कुछ लोगों को अपना नाम बहुत पसंद है, चलिए कोई बात नहीं, सिंह साहब the great, what it मरियल से थे, आपको लग रहा था पता नहीं ईटा बालू उठा पाएँगे कि नहीं उठा पाएँगे, तो आपने उनको हटा दिया। लॉजिक समझ में आ गया? तो this is called as restricted Sampling. आपने किसी को रेस्ट्रिक्ट कर दिया, किसी को रेस्ट्रिक्ट। मम्मी गई साड़ी की शॉप पे, मम्मी ने कहा कोई बढ़िया सी ऑरेंज कलर की साड़ी दिखाइए, चेहल्लुम आने वाला है, व्रत आने वाला है, तीज आने वाली है, छठ आने वाला है, दुर्गा पूजा आने वाली है, दिवाली है, वगैरह वगैरह। तो शॉपकीपर ने पूछा भाई कैसी साड़ी चाहिए, आप कैसी भी दिखाइए हम पसंद कर लेंगे। Simple Random Sampling. But shopkeeper ने जब सो कॉल्ड सिल्क की साड़ी निकाली तो मम्मी ने बोला सिल्क मत दिखाइएगा, इसके अलावा कोई भी क्लॉथ की क्वालिटी आप दिखा दीजिए। तो mummy created what? Restricted Random Sampling. समझ में आई बात कि बिल्कुल भी नहीं आई बात? पक्का? चलिए, So simple random sampling में हर आइटम को बराबर से चांस मिलता है सेलेक्ट होने का, बराबर से, भेदभाव जैसा कुछ भी नहीं होता। तो घर में सब्जी आई, मम्मी ने रेफ्रिजरेटर में रख दी, जब बनाने का टाइम आया कोई एक उसमें से निकाला, टोमेटो पोटैटो कुछ भी, और काट के कढ़ाई में डाल दिया। Did she select anything? No. तो it is simple random sampling. समझ में आई बात? समझ में आ गई बात? What is restricted? आपने सैंपल लेते टाइम कुछ रेस्ट्रिक्शन इंपोज कर दिए, कुछ रेस्ट्रिक्शन इंपोज कर दिए। तो सब लोग हेडिंग अपनी कॉपी में झटपट लिख लें, Random Sampling, और दो लाइन की डेफिनेशन भी लिखेंगे। Refers to a method in which every item in the universe has a known chance of being chosen as a sample. कभी पोल्ट्री फार्म जैसा लोगों ने कुछ देखा होगा? पोल्ट्री फार्म देखा है? किस तरह का जीव जंतु वहाँ पाया जाता है बच्चों? मुर्गा की मुर्गी? मुर्गा पाया जाता है, मुर्गी नहीं पाई जाती है। गॉट it clear? मुर्गी को काट देंगे तो ब्रीडिंग कैसे होगी फिर? गॉट it clear? तो मुर्गे ढेर सारे थे, ढेर सारे। आपने पोल्ट्री फार्म वाले को बोला आज हमारे घर में बटर चिकन बनेगा, तो जरा दो मुर्गे दे दो। वो गया, दो मुर्गे उठा के ले आया। You specified nothing. उसने मुर्गा काटा और आपसे पैसे लिए और आपको डिलीवर कर दिया। That is random sampling. Problem बात गई। बट आपने क्या ध्यान रखना कि एक मुर्गे का वेट एक किलो तीन सौ ग्राम से ज्यादा का ना हो, तो आपने रेस्ट्रिक्शन क्रिएट कर दिया। तो जो भी मुर्गा एक किलो तीन सौ ग्राम से ऊपर का होगा, क्या उससे कटने का मौका मिल पाएगा? No, that cock won't be getting the chance to be selected. खोपड़े में बात गई। स्कूल में हाउस कैप्टन आपके क्लास में आता है और उससे हंड्रेड मीटर्स की रेस के लिए स्टूडेंट को सेलेक्ट करना है। एक दो एकदम पतले सीकड़े से लग रहा है वही ग्लूकॉन डी ही पीने के लिए बस रेस में दौड़ रहे हैं, जीतने की पॉसिबिलिटी जीरो है। और कुछ है एकदम सुमो रेसलर। अब सुमो रेसलर तो हाफ जाएगा, वो दौड़ ही नहीं पाएगा। तो भैया ना सुमो रेसलर को सेलेक्ट करेंगे ना पतले सीकड़ों को सेलेक्ट करेंगे, जो थोड़े ठीक ठाक हाइट एंड वेट में लग रहे हैं। पता लगा दौड़ते दौड़ते मर गए, हाउस कैप्टन के ऊपर अटेम्प्ट टू मर्डर का तीन सौ सात का चार्ज लग गया आईपीसी का। तो इन that case उन लोगों को तो पहले ही बाहर कर दिया कि तुमको तो सेलेक्ट करना ही नहीं है, बाकियों में से देखा जाए। तो आपने रेस्ट्रिक्शन क्रिएट कर दिया। कौन सी Sampling हो गई?
Random.
Restricted random sampling. समझ में आया? पक्का? चलिए, सबने दो लाइन की डेफिनेशन लिखी बच्चों।
Yes, um,
तो भाई किसी को भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं, तो it is also called as what? Probability sampling. Probability तो मैथ्स में जानते होंगे लोग। चलिए, तो मान लीजिए there is a bag containing one two three four five six seven red balls and children one two three four five six कौन सी बॉल्स हैं? ब्लू। तो रेड बॉल बाहर आने की क्या प्रोबेबिलिटी है अगर एक बॉल एक टाइम पे निकाली जाए तो?
टोटल सात है और टोटल कितनी है? बारह। मतलब सात रेड और बारह टोटल। तो रेड बॉल निकलने की परसेंटेज कितनी होगी?
Seven by twelve.
Seven by twelve. तो प्रोबेबिलिटी में तो ऐसे ही लिखा जाता है। Had it been oh sorry thirteen तो had it been the question of percentage आप बोलते सर लगभग 53.84 परसेंट प्रोबेबिलिटी है कि जो बॉल निकाली जाएगी उसका कलर रेड होगा। समझ में आ गया? समझ में आ गया? चलिए। सो अनरिस्ट्रिक्टेड भी बोलते हैं सिंपल को। डेफिनेशन लिखेंगे बच्चों हेडिंग लिखने के बाद। Is one in which every item has equal chance of being selected आपने सड़क पे देखा होगा ट्रैफ़िक पुलिस वाले को बच्चों। ट्रैफ़िक पुलिस वाले को। उसका एक आइडिया है कि मेरे को सौ ऐसे टू व्हीलर चालकों को पकड़ना है जिन्होंने हेलमेट ना पहनी हो। समझ में आ गया? और सौ में से कम से कम मैं सत्तर चलान तो करूँगा ही करूँगा। और दिन भर में उस एरिए से लगभग थाउज़ेंड से इलेवन हंड्रेड टू व्हीलर्स पास होने वाली हैं। तो क्या चेहरा देखकर, गाड़ी का नंबर देखकर, भाई महँगी गाड़ी है, इसको रोक लो, ये ज़्यादा पैसे दे पाएगा चलान के। सस्ती गाड़ी है, कहेगा हमारी गाड़ी खड़ी कर लो, हम तो सो कॉल चलान का पैसा नहीं दे पाएँगे। तो क्या ऐसे करेगा ट्रैफ़िक पुलिस वाला? नो किसी सौ को पकड़ लेगा। What he has done children simple random but उसने एक अपना मन बना लिया, थोड़ा बायस्ड हो गया। जिस टू व्हीलर पे आंटी होंगी, मैं उसको नहीं रोकूँगा। कहीं गुस्सा आ गई शॉर्ट टेम्पर्ड है, चप्पल अप्पल चलाने लग गई तो यही मृत्यु हो जाएगी। तो उसने आंटी वाली व्हीकल्स को छोड़ दिया, आंटी वाली व्हीकल्स को छोड़ दिया। और किसी शहर में जब दूसरे शहर की गाड़ी नंबर की आ जाए तो उसको तो अलग से मुर्गा बनाते हैं वो लोग। समझ में आ गया? समझ में आ गया? अभी मैं कल ही का आपको एग्ज़ाम्पल दे रहा हूँ। मैं अपने घर से जा रहा था सो कॉल्ड फ्रेंड के घर। तो रास्ते में एक पुलिस वाले ने मतलब ट्वेंटी थर्टी मीटर्स का फासला होगा, उसको मैं, मेरे को वो नज़र आ गए। What it clear तो अब वो रोक रहा था, हाथ दे रहा था। I was about to stop my vehicle then he said go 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 तो my wife said कि ऐसा क्या हुआ? मैंने कहा, तुम्हें देख के डर गया। समझ में आया? तो मेरी कार पे लखनऊ का नंबर है यूपी थर्टी टू लॉजिक समझ में आ गया तो उसको लगा बाहर की गाड़ी है, मुर्गा फंसा, चलो पैसा ले लें। देन उसको लगा लखनऊ है, हो सकता है किसी एमपी एमएलए के रिश्तेदार की गाड़ी ना हो। या हो सकता है उसने सोचा लेडीज़ हैं, फैमिली जा रही है, बच्चे भी हैं तो ठीक ठाक इंसान होगा। समझ में आया कि नहीं आया? बट यही अगर चार लड़के कार में बैठे हो और उम्र भी थोड़ी ज़्यादा बूढ़ी ना हो 101 परसेंट रोक के कुछ ना कुछ तो क्रिएट कर ही देगा चलान। सीट बेल्ट नहीं दिए, सब कुछ ठीक है, फ़र्स्ट एड किट दिखाओ अच्छा चलो। अब ये तो किसी गाड़ी में होती भी नहीं है जनरली। अच्छा उसमें बच गए, गाड़ी प्रॉपरली क्लीन है कि नहीं नहीं तो इकोलॉजिकल एनवायरनमेंट को डिस्ट्रॉय करेगी। और उसमें बच गए, नहा के आए कि नहीं? समझ में आ गया? क्योंकि नहीं नहाए तो नींद में नहीं खुली ठीक से, कहीं सो ना जाओ, मर ना जाओ, एक्सीडेंट होगा। लॉजिक समझ में आया कि नहीं आया? पक्का? तो अब यहाँ पे इस पुलिस वाले ने क्या किया? Random Sampling की या रेस्ट्रिक्टेड Sampling की? रेस्ट्रिक्टेड। भाई ठीक ठाक परिवार लग रहा है तो जाने दो। लॉजिक समझ में आया कि नहीं आया?
Yes.
पक्का? चलिए, any doubts on this children?
No.
तो यहाँ पे आपको फर्दर कौन से दो मेथड्स मिलेंगे? पहला है बच्चों lottery method. Municipal corporation of Delhi, नाम तो सुना ही होगा, हर शहर का म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन होता है, नगर निगम जिसको बोलते हैं। इनके पास हंड्रेड फ्लैट्स वेकेंट हैं और ये फ्लैट्स इनको बेचने हैं at a price of fifteen lakh rupees. EWS, economically weaker sections of the society के लिए फ्लैट्स बने हैं, one B H K, two B H K, you can say one B H K होता है बेसिकली, उससे भी थोड़ा छोटा। अब यहाँ पे बच्चों दस हजार लोगों ने एप्लीकेशन फॉर्म भरा। क्या सबको कहेंगे चलो रेस लगाओ, जो सौ पहले फ्लैट तक पहुँच गए उनको मिलेगा? नो। हम दस हजार लोगों के फॉर्म पे एक नंबर अलॉट कर देंगे, हर फॉर्म पे अलग अलग नंबर, और चिट निकालेंगे। क्या निकालेंगे? सौ चिट निकालेंगे, किसी का भी निकल सकता है। हो सकता है पाँच लोगों को लगातार फ्लैट मिल गया और अगले तीन हजार में किसी का नंबर आया ही नहीं। बट अगर हमारे सो कॉल्ड प्राइम मिनिस्टर ने बोला, या दिल्ली के चीफ मिनिस्टर केजरीवाल साहब है, लेफ्टिनेंट बेसिकली केजरीवाल साहब जो गवर्नर होते हैं ना, उन सबने डिसाइड किया नेताओं ने मिलके कि 75% अलॉटमेंट जो किए जाएँगे वो किसको किए जाएँगे? लेडीज को। 20% अलॉटमेंट जो किए जाएँगे वो टीचर्स को किए जाएँगे, चाहे वो लेडी हो चाहे जेंट्स। और 5% अलॉटमेंट ऐसे लोगों को किए जाएँगे जिनके पापा मम्मी 60 साल से ऊपर उम्र के हो चुके हैं, सीनियर सिटीजन्स हैं। Is that clear? तो हमने क्या किया? क्या हमने सबको बराबर मौका दिया पार्टिसिपेट होने का? नो। तो जो मेल्स थे, अगर वो टीचर्स नहीं है और वो सीनियर सिटीजन भी नहीं है, तो वो तो पतली गली से निकल लिए, उनको यहाँ पे कोई हमने चांस ही नहीं दिया। तो ज्यादा चांस किसको दिया? लेडीज को। वो वैसे ही चुलबुल पांडे होती हैं और दबंगई बढ़ा दी गई उनकी विमेन एम्पावरमेंट को फोकस करते हुए। तो what is being done children, ladies को प्रेफरेंस ज्यादा दिया जा रहा है। तो this is called as which type of sampling? Restricted होती है। समझ में आई बातें कि नहीं आई? पक्का? Slips are folded and placed in a bowl, pot, drum, ये क्लास पांचवी की पढ़ाई, ये सब तो समझ गए। ब्लाइंड फोल्डेड गेम में चल रहा है क्या? तो आजकल जो लॉटरी निकलती है कंप्यूटराइज सॉफ्टवेयर से निकलती है। कंप्यूटराइज सॉफ्टवेयर, सर हमारी सेटिंग है सॉफ्टवेयर वाले के पास कि हमारा नंबर जरूर निकले। तो अगेन ये चीटिंग रैंडम Sampling हो गई। तो ये जो प्लॉट्स वगैरह या लैंड वगैरह जो म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन बेचती है ना, इसमें ऐसा ही किया जाता है। मतलब ये कोटा नहीं होता इस तरह का, इसको कोटा Sampling बोल सकते हैं बच्चों। I repeat, ये जो मेरा एग्जाम्पल है ये कोटा Sampling में भी काम आएगा। पचहत्तर परसेंट कोटा किसके लिए है? लेडीज के लिए। तो ये कोटा में भी काम आएगा, क्योंकि हमने कुछ लोगों को प्रिविलेज दिया और कुछ को नहीं दिया, तो ये रेस्ट्रिक्टेड में भी चला आएगा। तो ये एग्जाम्पल दोनों जगह काम कर जाएगा। Like if you are a boy, I can call you as a boy also, I can call you as a male person also, and human being है तो मैं आपको मैमल भी बोल सकता हूं। तो it depends किस क्लासिफिकेशन की हम बात कर रहे हैं। और हरकतें अगर जानवर की तरह है तो एनिमल भी बोल सकते हैं। ओके, एंड मैमल एनिमल। चलिए तो दूसरा तरीका है रैंडम टेबल यूज़ किया जाए। ये कौन सा, कितना टेबल कहाँ से लाएँगे सर? सर टेबल तो लकड़ी का होता है। अरे वो वाला टेबल नहीं है। टिपेट्स रैंडम टेबल है। ये क्या है sir? Table consist of ten thousand four hundred four digited numbers. बच्चों ये कुछ नज़र आ रहा है आपको?
Yes.
Two nine five two three one seven zero नज़र आ रहा है? ऐसे दस हज़ार चार सौ नंबर इसमें होते हैं कितने? दस हज़ार चार सौ। यही नंबर हम टिकट पे छाप देंगे और हम डिसाइड करेंगे कि सो कॉल्ड हमको कैसे इसमें से सैंपल कलेक्ट करना है। बारह बच्चों को सेलेक्ट करना और टोटल कितने हैं चिल्ड्रन? फाइव थाउज़ेंड। तो पाँच हज़ार बच्चों को एक से पाँच हज़ार के सीक्वेंस में अरेंज कर दिया। फ़र्स्ट चौबीस आपको यहाँ नज़र आ रहे हैं। One two three four, one two three four, one two three four, total चौबीस है चिल्ड्रन। फोर इंटू सिक्स की मैट्रिक्स बनी हुई है। अब इनमें से कोई दो उठा लेंगे तो एक ये ले लिया और दूसरा सर ये तेरह सौ आ गया। इनमें से तो सर एक भी नहीं आ पाया। सॉरी सॉरी चलो ये एक यहाँ से चला आया, कहाँ गया? चलिए तेरह सौ देखिए बच्चों का नज़र आ रहा है आपको? हाँ ये थर्ड रो से चला आया। टू सेवन सिक्स टू नज़र आ रहा है? No. Three nine nine two यहाँ से नज़र आ रहा है। टू सेवन सिक्स टू तो आगे होगा, टू सिक्स नाइन थ्री कहाँ पे? यहाँ पे है। थ्री वन सेवन ज़ीरो कहाँ पे है बच्चों? फ़र्स्ट रो में है। गॉट it clear? तो हर जगह से हमने निकाल लिया। तो ये एग्जैक्ट लॉटरी नहीं हुई। I repeat, exact lottery नहीं हुई, थोड़ा बहुत रेस्ट्रिक्शन यहाँ पे आ गया है। हाउसी खेलिए बच्चों।
हाँ।
सर बेईमानी बहुत की है सर, खेलने क्या बात है। छोटे भाई को बोलते था मैं टिकट में ये नंबर है तुम्हारा ट्वेंटी फोर भी हमारे फोर्टी टू, हम सेटिंग करके फोर्टी टू बोल देना। फिर आदमी मम्मी से मार खाया अलग से। अब हाउसी में जो नंबर्स आते हैं क्या वो एक के बाद एक आते हैं? They are random और किसी का भी प्राइस निकल सकता है। बट अगर आपने सेटिंग कर ली छोटे भाई के साथ तो आपने क्या किया? चीटिंग Random Sampling. समझ गए? तो ये टिपेट्स टेबल होता है एज सच। तो यहाँ पे हम सीक्वेंस इस तरह सजा देते हैं और सब में से कुछ कुछ सेलेक्ट कर लेते हैं। हो सकता है किसी ब्लॉक में एक को भी चांस ना मिला हो, किसी ब्लॉक में चारों को चांस मिल गया हो। ठीक, समझ में आई बच्चों बात? तो इसीलिए फिशर एंड येट्स का टेबल भी होता है, M G Kendall BB Smith table भी होता है, रैंड कॉर्पोरेशन का भी टेबल होता है। और अलग अलग टेबल्स में देखिए बच्चों, यहाँ पे कितने रैंडम डेट्स हैं?
Fifteen thousand.
पंद्रह हजार, यहाँ पे एक लाख और यहाँ पे कितने हैं?
One lakh. Two lakh.
दो लाख। तो अगर आपका पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है, समझ में आ गया, यूनिवर्स बहुत बड़ा है, सैंपल बहुत बड़ा है, तो you can go for Rand Corporation. थोड़ा सा बड़ा और छोटा नहीं है तो एमजी कैंडल चल सकता है। और छोटा क्लासिफिकेशन है सैंपल साइज़ ग्यारह बारह हज़ार नंबर्स का है तो you can go for what मछली वाला table Fisher and Yates table समझे बात को या नहीं समझे? पक्का? चलिए। तो merits of random sampling and demerit children that is simple random ये अगले लेक्चर में करेंगे विद रेस्ट्रिक्टेड तो सबको सिंपल रैंडम समझ में आ गया? पक्का? चलिए। That's all for today चलो।